अगर आपकी कुंडली में बुध पंचम भाव में स्थित है और अगर आपको बुध की महादशा आती है तो 17 साल की बुध की महादशा में आपको क्या-क्या रिजल्ट देखने को मिलेंगे, इसके बारे में आज हम विस्तार से बात कर रहे हैं। पंचम भाव में अगर आपका बुध स्थित है तो आपको काफ़ी ज़्यादा तेज बनाएगा, चालाक बनाएगा, बुद्धिमान बनाएगा और आपके माइंड पर बुध सीधा-सीधा असर डालेगा अपनी महादशा में। तो एक जो शनि की दशा आप पहले भोग कर आए हो बुध की महादशा से पहले, उस दशा में काफ़ी कुछ आपका नाश हुआ होगा या काफ़ी कुछ चीज़ें स्लो चली होंगी लाइफ में, काफ़ी ज़्यादा ऐसी प्रॉब्लम्स आपने देखी हैं शनि की महादशा में जहाँ पर कुछ भी ठीक से सेटल नहीं था। लेकिन बुध की महादशा वैसी नहीं होगी। बुध की महादशा एकदम से आपको पूरी तरह से बदल देगी। बुध की महादशा में तेज़ी से सोचना, तेज़ी से कोई भी डिसीजन लेना, क्विक डिसीजन लेना और कोई भी बात को बहुत अच्छे से एनालाइज करना, कंडीशंस को बहुत अच्छे से एनालाइज करके आप आगे बढ़ते हो। पंचम भाव का बुध अपनी महादशा में आपको अच्छे एक्सप्रेशन का आशीर्वाद देगा। आपका फेशियल एक्सप्रेशन है, आपका आपका आईज का एक्सप्रेशन है, जब आप कुछ बोल रहे हैं या आप अपनी भावनाओं को व्यक्त कर रहे हैं तो, तो ये एक बहुत ही प्लस पॉइंट इस बुध की महादशा का हो सकता है। साथ ही साथ आप अपने पार्टनर के साथ या आपका कोई अगर लवर है, आपका अगर कोई प्रेमी है, तो उसके साथ बहुत अच्छे से अपने एक्सप्रेशंस को आप एक्सप्रेस कर पाएंगे, अपनी भावनाओं को आप व्यक्त कर पाएंगे कुल मिलाकर। तो ये जो बुध की महादशा देखिए कुछ हद तक रोमांटिक लाइफ के लिए अच्छी है और कुछ हद तक आपको अपनी बात कहने में मदद मिलेगी, अपनी बात को बहुत सरल शब्दों में दूसरों को समझाने में मदद मिलेगी और आपको अपना प्रभाव दिखाने में भी मदद मिलेगी। अब पंचम भाव का जो बुध है वो आपके टैलेंट को सबसे ज़्यादा बढ़ाने का काम करता है। तो पंचम भाव की अगर बुध की आपको महादशा आ रही है तो निश्चित रूप से आप बहुत ज़्यादा पढ़ाई में या कुछ लिखने में, इन सब में बहुत ज़्यादा एक्टिव रहने वाले हो। साथ ही साथ आप कुछ अगर नया सीखने की कोशिश करोगे तो आप उसको बहुत जल्दी सीख जाओगे। आप जटिल से जटिल कार्य बहुत इजीली कर सकते हो, कोई भी जटिल विषय उसको बहुत इजीली सीख सकते हो। साथ ही साथ आपकी मेमोराइज करने की या समराइज करने की क्षमता बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, आपकी मेमोरी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, आपकी जो लिखावट है वो काफ़ी सुंदर हो सकती है बुध की इस दशा में। साथ ही साथ आपकी क्रिएटिविटी, मुख्य रूप से पंचम भाव क्रिएटिविटी का भी है, तो आपकी क्रिएटिविटी को भी बुध यहाँ बढ़ाने का काम करते हैं। भले आपकी मेंटल क्रिएटिविटी, भले आपकी हैंड की क्रिएटिविटी, इन सब के ऊपर बुध की महादशा का विशेष असर पड़ेगा। इसके अलावा बुध की महादशा आपको आपके बिजनेस के लिए ग्रोथ देगी, बिजनेस के लिए ग्रोथ देगी। साथ ही साथ आप बचत और निवेश से संबंधित जो अपनी योजनाएं हैं उनके ऊपर ज़्यादा बेटर तरीके से सोच पाएंगे, ज़्यादा बेटर तरीके से आप डिसीजन ले पाएंगे। आपको कहाँ इन्वेस्ट करना है, कहाँ इन्वेस्ट नहीं करना, कितना आपको रिटर्न चाहिए, ये सब बहुत अच्छे से आप एनालिसिस करके डिसीजन ले पाएंगे।
पंचम भाव के बुध की महादशा अब आपको डिपेंड करता है कौन सी एज में आती है। मुख्य रूप से पंचम भाव का अगर बुध है तो संतान वगैरह को लेकर दिक्कतें कर सकता है, लेकिन ये आपको खुद के लिए, आपके पर्सनली अगर लाइफ के लिए देखा जाए तो बहुत ही अच्छा साबित होगा। लेकिन ज़रूरी है कि बुध का यहाँ पे अच्छी राशि यानी मित्र राशि में हो, अच्छी प्लेसमेंट होनी चाहिए, बलाबल के साथ होना चाहिए। इसके अलावा किसी किसी जातक का जैसे बुध कंबस्ट भी होता है, तो कंबस्ट बुध की अगर आपको दशा है तो आप ये देख लें कि सूर्य आपकी कुंडली में कौन से भाव के स्वामी हो रहे हैं। आपकी कुंडली में सूर्य हो सकता है कि वो फोर्थ के स्वामी हैं या फिफ्थ के भी स्वामी हो सकते हैं, लेकिन सूर्य अगर सिक्स, एट्थ या ट्वेल्थ के स्वामी हैं तो आपको दिक्कतें आ सकती हैं बुध की इस महादशा में। अदरवाइज आपके लिए सूर्य ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं, यानी फिर बुध के जो रिजल्ट हैं वो सूर्य से प्रभावित रहेंगे। तो सूर्य जिस प्रकार की प्लेसमेंट में आपकी कुंडली में बैठे हुए हैं उसी हिसाब से फिर आपको कहीं ना कहीं बुध के रिजल्ट भी देखने को मिलेंगे। अब बुध की जो महादशा, ये जो पंचम की महादशा है, इसमें आपको इंडिविजुअल कहीं पे अगर परफॉर्मेंस करना है, जैसे आपको कोई सिंगिंग वगैरह है, कुछ आप आर्टिकल राइटिंग वगैरह कर रहे हैं, या अपने कोई आप बात किसी को कह रहे हैं, आप कोई संदेश दे रहे हैं लोगों को, जनसभा को संबोधित कर रहे हैं, या बहुत बड़ी ऑडियंस को बहुत बड़े लेवल पे आप संबोधित कर रहे हैं, या आप कम्युनिकेशन के माध्यम से सोशल मीडिया के थ्रू अगर संबोधित कर रहे हैं, या आप सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, इन सब मामलों में बुध आपकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। साथ ही साथ आपका जो नेटवर्क है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा, फैमिली का आपको सपोर्ट मिलेगा। हो सकता है कुछ हद तक आपको आपकी जो आंटी हैं उनका ज़्यादा सपोर्ट इस दशा में देखने को मिल सकता है, आपकी जो सिस्टर हैं उनका ज़्यादा सपोर्ट इस दशा में देखने को मिल सकता है। मुख्य रूप से बुध की ये महादशा आपको सही प्रकार से सोचने, जल्दी निर्णय लेने और सही समय पर सही वक्त पर निर्णय लेने में काफ़ी ज़्यादा मदद कर देगी। इससे आपका जो एक मेंटल स्ट्रेस क्रिएट होता है कहीं ना कहीं आपके ऊपर, एक डिसीजन लेते समय एक थोड़ी सी जो पजलिंग वाली कंडीशन जो होती है उसको आप यहाँ पे काफ़ी हद तक कम कर पाएंगे। इसके अलावा ये जो बुध की महादशा है, बुध की महादशा में देखिए आप ज़्यादा से ज़्यादा बोलेंगे, कम्युनिकेशन का सहारा आप ज़्यादा से ज़्यादा लेंगे। किसी भी बात को आप हालांकि हो सकता है लॉजिक के बेस पे ही बोलें, लेकिन इतना ज़्यादा भी नहीं, बट कुछ हद तक आप अन्य दशाओं की तुलना में बुध की महादशा में ज़्यादा बोलते हैं, थोड़ा बातूनी टाइप के हो सकते हैं। पंचम भाव के बुध की महादशा में आप थोड़े फनी भी जरूर होंगे। अगर बुध यहाँ पर गुरु की राशियों में बैठा हुआ है तो आप निश्चित ही फनी होंगे। साथ ही आपका आपकी संतान के साथ कम्युनिकेशन बहुत बेटर रहेगा। बुध की इस दशा में आपको प्रेम संबंधों में विशेष सफलता मिल सकती है, क्योंकि प्रेम संबंधों में आप अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस बहुत अच्छे से कर पाएंगे।
अब इस दशा में आपका कोई नया प्रेम संबंध बनने की चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। साथ ही साथ आपका जो मेंटल लेवल है काफ़ी एक अलग तरीके का आपका मेंटल लेवल बन जाएगा और आप कभी-कभी इस बुध की महादशा में कुछ एक्स्ट्रा करने का भी ट्राई कर सकते हो। जैसे आप जॉब कर रहे हो लेकिन आप साथ-साथ में बिजनेस भी करना चाहते हो, यानी एक डुअलिटी हमेशा रहती है लाइफ में। तो अगर आप मैरिड हो तो कहीं ना कहीं आपका कुछ अलग किसी से दोस्ती हो, बट यहाँ पे वो फिजिकल वाला इतना नहीं है, यानी आप ज़्यादातर केस में एक कम्युनिकेशन के माध्यम से ही ज़्यादा अपने लवर के साथ जुड़े हुए रहेंगे। फिजिकली अगर आपको देखना है तो फिर आपको सेवन्थ लॉर्ड का देखना पड़ेगा और सेवन्थ हाउस को भी देखना पड़ेगा। अब बुध यहाँ से क्योंकि लाभ स्थान को देखेंगे, बुध के द्वारा लाभ स्थान को देखे जाने की वजह से इस महादशा में आपको धन संबंधी वृद्धि होने की संभावना है, यानी आपको एक नया इनकम का कहीं ना कहीं से सोर्स मिल सकता है। आप शेयर मार्केट वगैरह से अच्छा इनकम जनरेट कर सकते हो, या फिर आप कुछ रेगुलर ट्रेडिंग वगैरह या कुछ ऐसा रेगुलर काम जहां से रेगुलर आपको इनकम हो रही है, डेली डेली की आपको इनकम हो रही है और आप उसका हिसाब रखते हो, डेली आप कैलकुलेशन लगाते हो कि आपको कितना डेली का इनकम हुआ है, उस प्रकार से आप इस दशा में देख सकते हो। अब जो बुध लाभ स्थान को देख रहे हैं, लाभ स्थान को देखने से देखिए जो भी बहुत ज़्यादा टैलेंटेड लोग होंगे या जो एक तरह से विद्वान लोग होंगे उनके साथ बुध आपको ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्ट करेगा, पढ़े लिखे लोगों के साथ कनेक्ट करेगा और उनके साथ आपका कम्युनिकेशन बहुत बेटर होगा। अगर आप मार्केटिंग के फील्ड में हैं, अगर आप बैंकिंग के फील्ड में हैं या आप कोई भी फाइनेंशियल फील्ड में हो सकते हैं, इसके अलावा आप टीचिंग के फील्ड में हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा बुध यहाँ सपोर्ट करने वाले हैं। अब बुध की ये महादशा आपको कौन सी एज में आ रही है ये बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। बुध की जो महादशा है हो सकता है आपको शुरुआती एज में आ रही हो। शुरुआती एज में अगर आपको बुध का महादशा आती है तो आपका एजुकेशन है काफ़ी अच्छा होने के चांसेस हैं और एक बहुत अच्छी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस आप देंगे। कभी-कभी आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे जो मेरिट में आ जाते हैं, बहुत अच्छे मार्क्स लेके आते हैं, वो ऐसी ही दशा हो सकती है बुध की महादशा। बुध की महादशा स्टडी में ज़्यादा से ज़्यादा आपको सपोर्ट करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा आपको चीज़ों को याद रखने में मदद करेगी। भले आपकी किसी भी एज में ये दशा आ रही हो, आपकी मेमोरी काफ़ी ज़्यादा बढ़ी हुई हो सकती है। इस बुध की महादशा में आप कोई नई लैंग्वेज सीखने की कोशिश करेंगे, उसको आप बहुत जल्दी सीखेंगे। आप कंप्यूटर या प्रोग्रामिंग से रिलेटेड या कंप्यूटर सॉफ्टवेयर हार्डवेयर से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, जो भी विषय हैं, उनमें काफ़ी अच्छी तरक्की कर सकते हो। साथ ही साथ कंप्यूटर से जुड़े हुए अन्य भी विषयों में आप बहुत अच्छे से परफॉर्म कर सकते हो। साथ ही साथ ये बुध आपके टैलेंट को बहुत ज़्यादा बढ़ाने का काम करेगा। माइंड में नए नए आपके विचार उपजेंगे। अगर आपको बुध की महादशा में कोई भी बिजनेस करना हो तो आप विचार कर सकते हो। अब डिपेंड करता है बुध आपकी कुंडली में कौन-कौन से भावों के स्वामी हैं। अगर ये 6 8 12 के स्वामी हुए तो कुछ हद तक पंचम भाव से जुड़े कार्यों में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। धन संबंधी मामलों में आपके निर्णय गलत हो सकते हैं या आपको थोड़ा मेंटल स्ट्रेस क्रिएट हो सकता है, आपकी वाणी सही नहीं हो सकती, कम्युनिकेशन अच्छा नहीं होगा, आप जल्दी से अपनी बात को एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे। हाँ, आपके मन में तो बात रहेगी, आप लेकिन जब दूसरों को बता रहे हैं तो जबान फिसल जाती है, या कभी-कभी जो बात एक्चुअल में आप कहना चाह रहे हो वो आप कह नहीं पाते हो, ऐसी कंडीशंस बनेंगी। तो बुध की जो महादशा है मुख्य रूप से इसमें मेंटल लेवल पे आपको फोकस करना चाहिए। अपनी मानसिक स्थिति, अपना मेंटल लेवल, आपकी मेमोरी कितनी है, आप कितना सोच सकते हो, कितनी आपकी मानसिक क्षमता है काम करने की। आपको कोई अगर बोले कि पूरे दिन आपको काम करना है या नाइन टू फाइव आपको काम करना है, तो वो एक एबिलिटी उसमें वृद्धि होते हुए आपको अवश्य देखने को मिलेगी। तो हम ये मानते हैं बुध की महादशा आपकी कार्य क्षमता को बढ़ाने का काम करेगी, लेकिन ये तभी करेगी जब आप कोई ऐसा काम कर रहे हो जहाँ पे ज़्यादातर मेहनत माइंड से की जाती है। शारीरिक मेहनत के लिए बुध नहीं है, शारीरिक मेहनत के लिए बुध शारीरिक मेहनत को कम से कम करे करवाएगा आपसे, और कहीं ना कहीं आप ऐसा तरीका निकालेंगे बुध की दशा में जिससे आपको शारीरिक रूप से कम से कम मेहनत करनी पड़े और माइंड से आप ज़्यादा मेहनत करें। तो बुध की जो महादशा है ऑलमोस्ट आपको सभी कार्यों में सपोर्ट करेगी। अब हो सकता है बुध की महादशा आपको मिड एज में आ रही है, मिड एज में अगर आ रही है तो आप अपना करियर सही से चुन पाएंगे, करियर में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे पाएंगे, आपके काम की बहुत ज़्यादा सराहना होगी, आपको प्रमोशन वगैरह देखने को मिलेगा और बहुत सारी अपने करियर में नई चीज़ों को आप सीखेंगे, नए नए आप एक्सपेरिमेंट करेंगे। इसके बाद हम अगर ये देखें कि आपको ओल्ड एज में अगर इस प्रकार की दशा आ रही है तो आप कोई ना कोई नया बिजनेस शुरू कर सकते हैं, या आप बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा सीख सकते हैं जैसे एकदम अकल्ट वाली जो चीज़ें हैं, मंत्र जप वगैरह हैं, या आ, कोई भी इस प्रकार की चीज़ें जिसमें बहुत ज़्यादा डीपली घुसना होता है, डीपली कुछ सोचना होता है, एनालिसिस करना होता है, रिसर्च वर्क भी वो हो सकता है। तो ये आपको देखना है बुध की महादशा में। अब आपकी कुंडली में पंचमेश कहाँ बैठा है ये देखना महत्वपूर्ण है, और बुध कितनी मजबूत स्थिति में पंचम भाव में बैठे हुए हैं। तो ये सब रिजल्ट्स आप लोगों को आने वाले हैं अगर आपका पंचम भाव की बुध की महादशा आपको आएगी। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।